दोस्तों, आज हम इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं bulk expenditure के बारे में। इस bulk expenditure के लिए आपको डीओ की आईडी से ओपन करना होगा। जी हाँ, डीओ की आईडी ओपन करने के बाद आपको कुछ इस तरीके का एक पेज मिलता है। इस वीडियो में हम एक वेंडर को दो कोड के थ्रू पेमेंट करने वाले हैं। जी हाँ, वेंडर एक होगा तथा पेमेंट के लिए कोड दो होने वाले हैं। हम माता उन्मुखीकरण तथा जो हमारा पैसा हमारे वर्क का आया है उसके लिए ppa बनाने वाले हैं। तो हम सबसे पहले डीओ की आईडी से ओपन करते हैं। आईडी ओपन करने के बाद हम मास्टर्स के पेज पर जाएंगे। जी हाँ, आप ध्यान से सुनिए, bulk expenditure के एक्सपेंडिचर के लिए डीओ की आईडी को ओपन कीजिए। उसके बाद आप मास्टर पर जाइए। मास्टर पर जाने के बाद आपको सबसे पहला ऑप्शन bulk expenditure का मिलता है। bulk expenditure के ऑप्शन पर जाने के बाद आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, बाय एक्सेल और मैनेज। तो हमें मैनेज के ऑप्शन पर जाना होगा। जी हाँ, मास्टर्स पे bulk expenditure और नीचे मैनेज वाले ऑप्शन पर हमें क्लिक करना होगा। मैनेज वाले ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद हमें अपनी स्कीम यूपी 113 को सेलेक्ट करना है, जैसे कि हम पहले से करते आए हैं। इसके बाद हमें काफ़ी सारे ऑप्शन खुलकर दिख जाएंगे। जैसे ही हम यूपी 113 पर सेलेक्ट करते हैं, जी हाँ, हम करने वाले हैं, आप भी हमारे साथ करते रहिए। अब जैसे ही हम यूपी 113 पर सेलेक्ट करते हैं, हम देखते हैं कि हमें वेंडर का ऑप्शन भी दिखाई देने लगता है। अब आप ऑप्शन सेलेक्ट करेंगे। जी हाँ, देखिए यूपी 113 सेलेक्ट करने के बाद हमें राइट हैंड पे वेंडर का ऑप्शन भी दिख रहा है और हम यहाँ पर नीचे कस्टमाइजेशन नेम डालते हैं। अब हम एक्सपेंडिचर का नेम ऐसा डालेंगे जो कि यूनिक हो। जी हाँ, अब जैसे हमने ऑल इन वन डाला है, उसके बाद हम कंपोनेंट कोड को सिलेक्ट करते हैं। अब हमें उन सभी कंपोनेंट कोड को सिलेक्ट कर लेना है जिनके लिए हमें पेमेंट करना है। जी हाँ, हम दो कंपोनेंट कोड को सिलेक्ट करने वाले हैं। इसमें आप देखेंगे कि जब आप एक के ऊपर सेलेक्ट करते हैं तो आप ही काफ़ी सारे 1 2 3 के नाम से आ जाते हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। कोई डरने की बात नहीं, वेंडर पे वेंडर के नेम को सिलेक्ट कर लेना है। जी हाँ, जैसे कि हमने कर लिया है। इसके बाद डिफ़ॉल्ट अमाउंट में हमें कुछ नहीं डालना है तथा पेमेंट मोड में हम ई पेमेंट प्रिंट जैसे कि हम पहले से करते आए उसको डालना होगा। इसके बाद हम सेव पर क्लिक करेंगे। हम देखेंगे जब हमने all in one customization name दिया है तब हमारे सेव करने के बाद भी यह सेव नहीं हो पा रहा है, क्योंकि हमारा जो नेम है वो ऑलरेडी एग्जिस्ट बताता है। जी हाँ, यहाँ एक यूनिक नेम की ज़रूरत है। अब आप जब जैसे ही इस पर क्लिक करते हैं आपको दूसरा नेम डालना होगा। अब हम दूसरा नेम डाल के आपको दिखाते हैं। यहाँ पर बिल्कुल नहीं हो पा रहा है। अब हम दूसरा नेम डालते हैं। जी हाँ, आपको हम ऊपर की तरफ एक बार दिखा देते हैं कि क्या लिखा था। इस तरीके से आपको लिखा हुआ दिखाई देगा। अब हम कस्टमाइजेशन नेम को एडिट करते हैं। हम इसमें वीर डालते हैं, क्योंकि हमारा वीर भी ऑलरेडी किसी ने रख चुका है, कोई रख चुका है, इसलिए अब यह भी काम नहीं करेगा। जी देखिए, सेव पर क्लिक करने के बाद भी सेव डिटेल नहीं हो पा रही है। अब हम ऊपर देखते हैं, देखिए आपको पहले से यही आ रहा है। अब हम ए बढ़ाकर वीरा करते हैं, तब हम सेव पर क्लिक करते हैं तो इस तरीके से आ जाता है। कस्टमाइजेशन नेम हमारा वीरा है, इस पर क्लिक कर कर अगर कोई आपकी गलती है तो आप उसे एडिट कर सकते हैं, हमारी कोई गलती नहीं है, हमारा कस्टमाइजेशन पूरा हो चुका है। अब हम पेमेंट के लिए जाते हैं तो हम इसके लिए एक्सपेंडिचर पर जाकर ऐड न्यू पर क्लिक करते हैं। सबसे पहले आपको मैनेज पर जाना है, वहां का काम पूरा करने के बाद आप कस्टमाइजेशन वो एक्सपेंडिचर पर आते हैं और ऐड न्यू पर क्लिक करते हैं। जैसे ही मैं यूपी एक सौ तेरह सेलेक्ट करते हैं आप, फिर उसके बाद राइट हैंड पे आपका जो कस्टमाइजेशन नेम है उस पर क्लिक करते हैं, आपको ये पेज दिख जाता है। इस पेज में हमें ऑफिस के लिए लेटर को बनाना है। जी हाँ, आप स्कूल का नेम स्लैश स्लैश करके जो भी कुछ रखना चाहते हैं वो आप रख सकते हैं। आप स्टेप बाय स्टेप हमें फॉलो करते जाइए, आपका बल्क कस्टमाइजेशन सेम पूरी अच्छी तरीके से बन जाएगा और उसका पेमेंट हो जाएगा। इसको कंप्लीट करने के बाद हम डेट को सिलेक्ट करते हैं। डेट को सिलेक्ट करने के बाद हम अमाउंट को भरेंगे। जी हाँ, हम उन सभी अमाउंट को भरने वाले हैं जो कोड हमने भरा था, उस कोड के लिए जो जो हम अमाउंट करने वाले हैं उन सबको आप जोड़ लीजिए और इसमें लिख दीजिए। हम इसमें वो सारा अमाउंट लिख देने वाले हैं जो हमने जोड़ कर रखा है। जी हाँ, ये एक हज़ार दो सौ तेईस हो जाता है। अब हम रिमार्क या नरेशंस पर आते हैं। नरेशंस पर हम उन सभी की डिटेल लिख देते हैं, जैसे हाउस होल्ड सर्वे रहा, माता उन्मुखीकरण रहा, तो हम ये सब अपने नरेशन में लिख देंगे। जी हाँ, अब नीचे देखिए नरेशन में हम लिखने वाले हैं। नरेशन में लिखने के बाद डिफॉल्ट कंपोनेंट्स आपको आता है, दोनों को आपको सिलेक्ट कर लेना है, डिफॉल्ट कंपोनेंट्स को। हम यहाँ पर नरेशन हम सब कंप्लीट कर दी, हमने नीचे दोनों कंपोनेंट को सिलेक्ट कर लिया है। नीचे वेंडर को सिलेक्ट करते हैं। जी हाँ, इसके पहले रेवेन्यू आता है, तो रेवेन्यू पर सेलेक्ट करने के बाद वेंडर को सेलेक्ट करते हैं। अब वेंडर को, हमारा वेंडर एक है, उस वेंडर को हमें दो कंपोनेंट्स के लिए पेमेंट करना है, तो उन दोनों कंपोनेंट्स में कितना कितना पैसा हमको देना है उसको हमने इसमें लिख लेना है। लिखने के बाद हम सबमिट पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम सबमिट पर क्लिक करते हैं आपको दो ऑप्शंस दिखाई देते हैं, यस और नो का, क्योंकि डिटेल्स सेव हो जाती है। चलिए अब हम एक बार ऊपर पूरा देख लेते हैं। कुछ नहीं करना है हमको, letter, office number, date, narrations tick करना है। अब आगे हम सीधा इस पर आ जाते हैं और सेव पर क्लिक करते हैं। यस और नो का हमें ऑप्शंस मांगेगा। जी हाँ, पहले ब्राउचर नंबर आ जाता है, ब्राउचर नंबर, उसके बाद हम यस पर क्लिक करते हैं क्योंकि हमारी डिटेल्स सेव हो चुकी हैं। अब हम यस पर क्लिक कर कर आगे बढ़ते हैं। जैसे ही हम यस पर क्लिक कर कर आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं कि हमें जिसको हम पेमेंट कर रहे हैं उसकी डिटेल आ चुकी है। अब हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। जी हाँ, नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद हम नीचे देखेंगे कि हमें पासबुक नरेशंस के लिए मांगते हैं। पासबुक नरेशन में जैसे ही यूजुअली बढ़ते आए हैं हम उसी तरीके से इसमें भी माता उन्मुखीकरण और हाउस होल्ड सर्वे ये सब लिख सकते हैं। अब कंफर्म पर क्लिक करेंगे। कंफर्म पर क्लिक करने के बाद हमें कहीं नहीं जाना है, नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना है। जैसे देखिए हम कंफर्म पर क्लिक करते हैं, हमारी डिटेल्स सक्सेसफुली सेव हो चुकी है। हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे, हमें कोई भी कहीं भी क्लिक नहीं करना है, हमें नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करना नहीं करना है, जहां हम दिखा रहे हैं वहां क्लिक नहीं करना है, हमें नेक्स्ट के बटन पर ही क्लिक करना है। जी हाँ, अब हम नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करते हैं। नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करने के बाद हम देखते हैं कि हमारा ppa किस तरीके से बनकर आएगा। जी हाँ, आप देखिए आपके ppa की डिटेल्स इस तरीके से आपको दिखाई दे जाएंगी। अब हम सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करने वाले हैं। सबमिट फॉर अप्रूवल पर क्लिक करने के बाद हमें कहाँ जाना होगा, डीए की आईडी पर जाना होगा। डीए की आईडी पर जाने के बाद हम इसे अप्रूव कर सकते हैं। चलिए सबमिट करते हैं अप्रूवल के लिए। अप्रूवल के लिए सबमिट हो चुका है। अब हम कहाँ जाएंगे, अब हमें इसे अप्रूव करने के लिए डीए की आईडी खोलनी होगी, क्योंकि हमारा अप्रूव डीए की आईडी से ही होता है। इस अप्रूवल को आप जैसे आप पहले से अप्रूव करते आए हैं उसी तरीके से अप्रूव करना होगा। आपको कुछ इसी तरह की डिटेल्स वहाँ भी दिखने वाली हैं। तो चलिए हम डीए की आईडी को ओपन करते हैं, डेटा एडमिन की आईडी को ओपन करते हैं। डेटा एडमिन की आईडी को ओपन करने के बाद आपको सेम सारी प्रोसेस वैसे ही करनी है जैसे हम इसमें करने वाले हैं। आपको हमें फॉलो करना है, आपका ppa बनकर तैयार हो जाएगा। अब हम डीए की आईडी से ओपन करते हैं। डीए की आईडी से हमने ओपन कर लिया है। इसके बाद हम देखते हैं एक्सपेंडिचर और सबसे नीचे आता है बल्क। जी हाँ, बल्क वाला ऑप्शन आता है, manage bulk expenditure fund, इस पर क्लिक करना है। अब हम यूपी 113 सेलेक्ट करेंगे एज यूजुअल जैसे हम करते आए हैं। इसके बाद हम देखेंगे कि हमारा ऑफिस लेटर नंबर आ चुका है, हमें उस पर क्लिक करना है। जी हाँ, हमें इस लेटर ऑफिस नंबर पर क्लिक करना है। आप जैसे कि लेफ्ट हैंड पर देख रहे हैं, इस पर क्लिक करने के बाद हमें सेम वही डिटेल दिखाई देती है जैसी हमें तब दिखाई दी थी। अब अप्रूव के बटन पर हम क्लिक करेंगे। हम अप्रूव के बटन पर क्लिक करते हैं, उसे कंप्लीट करते हैं, कंफर्म करते हैं, फिर भी हमारा नहीं हो पाता, हमें कुछ एरर्स दिखाता है जैसे कि अभी आपको दिखने वाला है। तो आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। जी हाँ, हम फिर से एक बार ट्राई करते हैं, फिर भी हमारा अप्रूव का नोटिफिकेशंस नहीं दिखाता है। आपको इस तरीके का एक एरर दिखाएगा। आपको घ-, घबराने की जरूरत नहीं है, डरने की जरूरत नहीं है। फिर से करते हैं और इसमें थोड़ा एडिट कर देते हैं, फिर आपको दिखाएगा कि आपका ऑलरेडी अप्रूव हो चुका है। जी हाँ, अब आपका bulk expenditure approve हो चुका है जैसे कि आपको दिखा रहा है। लेकिन आपको इसे प्रिंट करना है, तो इसे प्रिंट करने के लिए आप फिर से एक बार डीओ की आईडी पर जाएंगे। डीओ की आईडी पर जाने के बाद आप देखेंगे कि आपको ये कहाँ से प्रिंट करना है। तो हम कहाँ जाएंगे, हम एक्सपेंडिचर पर जाने वाले हैं। डीओ की आईडी को ओपन कर इसे प्रिंट करने के लिए एक्सपेंडिचर और सबसे नीचे ई पेमेंट प्रिंट एडवाइस पर क्लिक करेंगे। यूपी 113 सेलेक्ट करने वाले हैं। अपना फाइनेंशियल ईयर जो कि हमारा 23-24 वर्तमान में चल रहा है इसको सिलेक्ट करेंगे और सर्च पर क्लिक करेंगे और रेफरेंस नंबर पर क्लिक करके हम इसे डाउनलोड कर सकते हैं जैसे कि आप देख रहे हैं।